नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं सुजीत कुमार Incredible Gs में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, कल 69th BPSC prelims का एग्जाम हुआ। क्वेश्चन कैसा रहा वो आपसे छुपा हुआ नहीं है। कैसे आप एग्जाम दिए उस दर्द को आपके सिवा कोई नहीं समझ सकता है। हम लोग तो आते ही फटाफट अपना आंसर इधर उधर गूगल से 10 लोग बैठे हुए थे, ए एक काम करना, तुम जो है साइंस वाला कर लेना, तुम जो है करंट अफेयर वाला करना, तुम हिस्ट्री वाला कर लेना, तुम ज्योग्राफी वाला कर लेना, तुम पॉलिटी वाला करना, तुम मैथ्स वाला कर लेना, तुम रीजनिंग वाला कर लेना, और फटाफट फटाफट बता दिए। आसान है, कोई भी कर सकता है, कोई भी। लेकिन आपके साथ जो गुजरा उसके दर्द को कोई नहीं समझ सकता है। यह सच है, थोड़ी सी कड़वी है लेकिन दिल की बात है। जैसे ही लोगों को लगा कि थोड़ा सा आयोग ने क्वेश्चन में बदलाव किया, सारे लोग जो जहां थे अपना अपना कोर्स को लॉन्च करने में लग गए। लॉन्च करने तक तो सही था, उसके बाद लोगों ने क्या कर दिया कि अब BPSC जो है यूपीएससी की तरफ से मूव कर रहा है। अब यानी जो BPSC है वो समाप्त हो जाएगा, अब वो यूपीएससी बन जाएगा, क्योंकि इनको भी कोर्स बेचना, आखिर इनके पास कैसे पहुंचोगे? जो दूसरे स्टेट के तैयारी करवा रहे हैं वो भी अब कह रहे हैं कि भाई BPSC अब जो है यूपीएससी जैसा हो रहा। मतलब किसी को यह पता नहीं कि बच्चों के साथ क्या हुआ, या पता भी है तो तेल लेने जाए जी, बच्चा कुछ भी करे उससे मेरे को क्या है, बच्चा होता ही है बर्बाद होने के लिए। सच बात तो यही था, जो जितने बड़े टीचर हो, यूट्यूबर हो, सब यही ड्रामा करने में लगा हुआ था। मैं भी पूरी रात ध्यान से बैठ के देख रहा था कि कौन-कौन बड़े-बड़े अपने आप को स्टार कहने वाले हैं, कौन-कौन से ड्रामा, दो कौड़ी का ड्रामा कर रहे हैं, वही देखने में लगा हुआ था। कोई 10 साल से मैं पढ़ा रहा हूं, कोई 15 साल से पढ़ा रहा हूं, कोई 30 साल से पढ़ा रहा हूं, यही कोटेशन दे दे के अपने आप को प्रूव करने में लगा हुआ था कि BPSC इक्वल टू यूपीएससी। हद है, बच्चा मरा हुआ है, जिंदा लाश की तरह है, कोई फर्क नहीं पड़ता है। अरे जिंदा लाश तो 2 दिन का है, 3 दिन का है, 4 दिन का है, पांचवा दिन के बाद फिर तैयार होगा, और फिर जब दौड़ने लगेगा तो कहेंगे देखो क्वेश्चन देखो, तैयारी करो अभी भी यूपीएससी का। अरे बंद करो ड्रामा, ये ड्रामा है और कुछ भी नहीं है, यही रियलिटी है। हम लोग के गांव में एक सच्चाई है, कहावत नहीं सच्चाई है, जब किसी भी घर में कोई इंसान मरता है ना, तो किसी भी समाज वाले को इस बात का दर्द नहीं होता है कि उसके परिवार से एक सदस्य जुदा हो गया, कैसे उसका घर चलेगा, कैसे उसका परिवार चलेगा, कैसे उसके बच्चे पढ़ेंगे, कैसे उसकी बिटिया की शादी होगी, किसी को कोई मतलब नहीं है। सबको इंतजार होता 12 दिन बाद भोज में क्या-क्या चलेगा।
दो टाइम दो राज होगी, एक में मिठाई और दूसरे में चावल दाल। बस सबको यही चिंता है कितना बढ़िया बनाएंगे, किसी को यह चिंता नहीं। सेम कंडीशन आज BPSC के अंदर हो गया है। सारे टीचर जो भी जैसे भी कोर्स बेस है सब इसी में लगे हुए हैं। किसी तरह का, माफ कीजिएगा, कड़वी है लेकिन दिल की बात है। खैर आप भी समझते हैं। आइए थोड़ा सा चलते हैं इस बुरे दौर में, थोड़ा सा आपके साथ खड़ा होते हैं, कोशिश करते खड़ा होने का, नहीं खड़ा हो सकते हैं जी, कभी नहीं हो सकते हैं, सच बात तो यही है। लेकिन एक कोशिश आपके लिए भी है, कुछ सजेशन आपके लिए भी है, आप भी समझदार बनो। अब नहीं बनोगे तो क्या, कौन सी दुनिया में हो, कब जगोगे? पूरी दुनिया जग गई लेकिन आप नहीं जगे हो, थोड़ा तो जगो, भगवान के लिए जगो। अब दूसरा था, क्या प्रश्न आसान था? देखिए, अगर मुझसे पर्सनली जो भी बातें बोलूंगा पर्सनल बोलूंगा, मुझसे अगर बोला जाए आसान भी नहीं कर सकते हैं तो हार्ड भी नहीं कर सकते हैं, दोनों बात है। और हार्ड रहे तो क्यों ना रहे, मैं आपसे बात करता हूं, आप मत सोचिएगा कि आपके दर्द को कुरेदता हूं, नहीं जी। कैसे निकाला जाए? आखिर इतने इतने बच्चे बैठ रहे हैं, इतने कम सीट है, आखिर कैसे इनको वहां तक पहुंचाया जाए? अगर कॉन्सेप्चुअल नहीं देगा तो कैसे वहां तक पहुंचेगा? वक्त बदल गया, बदल गया, जमाना बदल गया, क्या BPSC को बदलने का अधिकार नहीं है क्या? आप तनिक सोचिए, तनिक सोचिए, आपसे बात करता हूं। और कुछ कुछ ऐसी बातें बोलूंगा, हो सकता है आप मुझे आलोचना भरी शब्दों से नवाजिएगा, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन सच बोलूंगा। जो हमारे संस्था से जुड़े हुए बच्चे होंगे उनको पता होगा सुजीत सर एक एक बात जो बोले वो सब दिल की बात आई। एक्चुअली सच बात अगर बताया जाए तो हमारा और आयोग के बीच में बड़ा गहरा संबंध है। वो बोला नहीं कि वहां क्या कर रहा है वो पता चल जाए, एक नजरिया। वहां बैठे हुए अतुल सर हैं, उनको मैं एकदम ऑब्जर्व करता हूं एक एक चीज को। आप कभी भी देखिएगा वो कोई भी कमेंट करते हैं, कोई भी ट्वीट करते हैं, मैं कभी उनके Video को नहीं बनाता हूं, कभी नहीं, आज तक का रिकॉर्ड कभी नहीं। लेकिन एक चीज थी, एक बार आहट हुआ था टीचर के एग्जाम में, उस आहट को हम कभी पकड़ ही नहीं पाए, नहीं पकड़ पाए। एक चीज समझ में आ गया था कि जिस आयोग में बैठे हुए इंसान है वो जरूर बदल के रख देगा, पक्का बदलेगा। समय रहते सचेत हो जाओ, सावधान हो जाओ, एक वक्त मिला है, इस वक्त को जी लो, इस लम्हे को जी लो। मैंने हजार बार बोला, और क्लास जब जब मैं लिया हूं तब तब मैं बोला मेरा दिल करता है स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन रहेगा। इस बार BPSC अपना वो जलवा बिखेरेगा कि सारे टीचर के होश उड़ा के रख देगा। क्वेश्चन लड़ाना तो दूर की बात है, क्वेश्चन सॉल्व हो जाए यही बड़ी बात है।
और हो गया आपके सामने। ऊपर वाले का रहम करम रहा, थोड़ी हमारी इज्जत तो बच गई, लेकिन उतनी भी नहीं बची जिससे मैं खुश होके पूरा डांस। फिर भी कमियां हैं, अभी भी हमें अपने ऊपर काम करना होगा, अपने नोट्स के ऊपर काम करना होगा, पढ़ाने के शैली में डेवलप करना होगा, और यह हम सब शिक्षक को करना होगा। और आप भी स्टूडेंट हैं, आपको भी समझना होगा कहां जाया जाए जहां से आपके अंदर निखार हो सके, जो वाकई में BPSC के लायक आपको बना सके। और यह तो आपको ही समझना होगा जी, बाकी आप खुद ही समझदार हैं। दूसरे एग्जाम की तैयारी करने वाले अब BPSC को भूल जाएं, अब भूल जाइए, अब भूल जाइए कि आपसे BPSC निकलेगा। BPSC उसी से निकलेगा जो अपने अंदर जो है BPSC का सपना सजोएगा। जो BPSC भी भर लेता हूं, दरोगा भी कर लेता हूं, बीएससीसी वाला आया उसको भी जी सर फॉर्म भर लेता हूं। सावधान हो जाओ, सतर्क हो जाओ, तीनों में से कुछ नहीं होगा। लाओ मैं लिख के दे देता हूं, कर भी है लेकिन दिल की बात है। अब आपको एक नाव पे चढ़ना होगा। ये आपके लिए तो अच्छा तो किया आयोग, आप क्यों घबरा रहे हो, क्यों आयोग को ताना दो? आयोग भी चाहता है कि आप हर जगह नहीं लुटाओ, हर कोचिंग में जाके बर्बाद ना हो जाओ। आयोग भी आप ही के लिए काम कर रहा जी। अब यह मत बोलना कि आप आयोग से मिले हुए हो, क्योंकि आप बोल दिए हो पहले स्टेटमेंट, आप और अतुल सर के बीच में कोई गहरा संबंध है, ऐसा कुछ भी नहीं है। वो भी चाहता है, एक बच्चा आता है यहां तैयारी करने के लिए BPSC, तुरंत जाकर दरोगा में उस कोचिंग में, और पता ही नहीं चलता कौन सी कोचिंग क्या पढ़ा रहा, सब कुछ मिला हुआ है। आप जहां चाहो, जो एडमिशन लेना चाहो, हर कोई पढ़ा रहा। सावधान, सतर्क हो जाइए। आपको भी बचाने की कोशिश कर रहा है और संस्था को भी बर्बाद करने की आयोग कोशिश कर रहा है, तो आपके लिए भले का काम कर रहा है। यही रियलिटी है कि आप जो जिस चीज का तैयारी कर रहा है उसी चीज का, और हो भी क्यों ना, BPSC में कोई BPSC की बिना तैयारी करने वाला स्टूडेंट कैसे फॉर्म भर लेता है? यह भी एक अपने आप में अच्छा क्वेश्चन है। कैसे कोई भर लेता है? उसको तो भरना नहीं चाहिए। तो कोई तो कोई कुछ ना कुछ तो स्टैंडर्ड को बढ़ाना पड़ेगा। और आपके पढ़ने में भी ध्यान रखिएगा, आपके पढ़ने में भी थोड़ा सा अपने आप को डेवलप करना होगा, तभी आने वाले टाइम में एग्जाम होगा, वरना हर जगह ड्रामा हो चुका है। सत्तरवीं का ये बैच लॉन्च हो चुका है, आ जाइए मेरे पास पढ़ने के लिए। इतनी बड़ी टीम है, इतनी सफल टीम है, ये है, इतने साल का एक्सपीरियंस है, उतने साल का एक्सपीरियंस है, तमाशा चल रहा है। आपको फंसने के लिए तैयार हो जाइए। कहां जाओगे? जहां जाओगे वही जाल है, जाल में फंसना ही फंसना तुमको। इसलिए प्लीज सतर्क और सावधान रहिए। 33% प्रश्न पढ़ने में एक मिनट से ज्यादा लग रहा था, आंसर तो भूल जाओ। कोई कैसे 120 मिनट में 150 क्वेश्चन सॉल्व करे? अगर मैं आयोग को बैठा दूं, अब थोड़ी सी आयोग की भी क्लास हो जाए, अगर मैं आयोग को बैठा दूं तो 2 घंटा तो छोड़ दो, 3 घंटे का टाइम दे दूं, फिर भी 150 क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। सवाल ना उठता, कोशिश करके देख ले।
कभी नहीं, किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि कोई सॉल्व करके दिखला दे। तीन घंटा, तीन घंटा में डेढ़ सौ क्वेश्चन कोई सॉल्व करके दिखला दे, और यहां तो मात्र दो घंटे में डेढ़ सौ क्वेश्चन सॉल्व करना कितना चैलेंज है, जरा सोचो। क्वेश्चन को देखो तो एक क्वेश्चन में दो तीन क्वेश्चन तो ऐसे ही इनबिल्ड है, जुड़ा हुआ है, एड है। आप सोचोगे तो दिमाग खराब हो जाएगा क्या कहा गया है। और ये सिर्फ एक सब्जेक्ट की नहीं है, सारे के सारे सब्जेक्ट में, सारे में उसी तरीके से इनबिल्ड है। आपको समझ में नहीं आएगा कहां से शुरू करूं। अब वो जमाना गया। अच्छा एक काम करते हैं, इधर वाला में कुछ हल्का होगा, थोड़ा इधर पलट लेते हैं। नहीं जी, जहां पलटोगे वहीं मुझे देखोगे, वहीं से शुरू होगा दर्द, और वो चीज दिखा दिया। अब समय यह आ गया है कि आपको एकदम कंसेप्चुअल पढ़ना होगा। सही बात बता रहा हूं, आप जहां भी पढ़ो, जिनसे भी पढ़ो, मैं सही बता रहा हूं, कंसेप्चुअल पढ़ना होगा। पहले बेसिक को अच्छे तरीके से एकदम पूरा स्ट्रॉन्ग कर लो, और एक एडवांस बुक, सिर्फ एक, दस बुक से बेहतर है एक एडवांस बुक को आराम से खंगालो। कोचिंग जाओ, मैं नहीं मना करता हूं कि कोचिंग नहीं जाओ, कोचिंग जाओ, लेकिन कोचिंग पे भरोसा मत करना, कभी मत करना कोचिंग पे भरोसा। जब जब जिस जिसने कोचिंग पे भरोसा किया, कोचिंग उसे डुबा दिया है। और हो भी क्यों ना, सब कुछ मेरे ऊपर क्यों आप भरोसा कर रहे हो? कुछ आपकी भी जिम्मेदारी बनती है। बस पचास प्रतिशत हम पे भरोसा करो, पचास प्रतिशत ईमानदारी से हम देंगे, और उतना ही मेरा हक भी है। पचास प्रतिशत आपको देना होगा। आप क्या करते हैं तभी सिलेक्शन होगा, अदरवाइज अब ये सपनों की दुनिया हो जाएगी BPSC. सही बता रहा हूं, बाकी सोचना आपको ही जी। नेक्स्ट है डेढ़ सौ प्रश्न को एक। अब BPSC में कोशिश ये कर रहा कि हर एक स्टेट के स्टूडेंट जो है BPSC का एग्जाम दे। आयोग पूरी ताकत लगा दिया है, हर कोई आके दे सकता है। आप जाके देख लीजिए क्वेश्चन का स्टैंडर्ड। अगर आप बिहार वाला देखिए तो सोलह क्वेश्चन है, क्वेश्चन का पैटर्न देखिए, मात्र सोलह क्वेश्चन। आप किसी स्टेट में चल जाए एग्जाम देने के लिए, यकीन नहीं है गूगल पे सर्च कर लीजिए, इतना कम क्वेश्चन कहीं जो मिल जाए आपको, इतना कम, जितना कम BPSC में। जाहिर सी बात है अदर स्टेट के स्टूडेंट के लिए दरवाजा खुल गया है, ये अच्छी बात है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि खराब है कि नहीं इस पे आप आवाज, आवाज उठाइए, नहीं, ये अच्छी बात है क्योंकि पूरा हिंदुस्तान मेरा है। लेकिन समस्या होता है कि हम भी कहीं पे जाते हैं तो वहां समस्या क्रिएट होता है, तो दुख वहां हो जाता है कि भाई हमारे साथ न्याय क्यों नहीं, हम क्यों करें किसी के साथ न्याय। यहां एक क्वेश्चन मार्क थोड़ा देर के लिए निकलता है, लेकिन इस पे कोई बातें नहीं करेंगे। इकोनॉमी के सोलह क्वेश्चन, ज्योग्राफी के सत्रह क्वेश्चन, हिस्ट्री के तीस क्वेश्चन, साइंस और टेक दोनों मिला के तीस क्वेश्चन, पॉलिटी के बारह क्वेश्चन, करंट अफेयर के तीस क्वेश्चन, मैथ और रीजनिंग, इस बार रीजनिंग को भी इसमें ऐड किया गया, टोटल दस क्वेश्चन। वो समय दूर नहीं है जब कहीं सीट सेट ना आप में ऐड हो जाए।
इसलिए तैयार रहिएगा ये सारी बातों सुनने के लिए, समझने के लिए। बस एक ही बात आपसे कहने की कोशिश करूंगा, प्लीज आपको जो कहना है कह लीजिए, जितना ताना मारना है मार लीजिए, भगवान के लिए एनसीईआरटी को अच्छे से खंगाल लीजिए, एनसीईआरटी को अच्छे से खंगाल लीजिए। अब भी वक्त बचा हुआ है, अब भी थोड़ा सा वक्त बचा हुआ। एनसीईआरटी खंगालने के बाद एक एडवांस बुक पढ़िए, इसके सिवा कुछ मत पढ़िए, कोई नोट्स नहीं, कोई चुटका नहीं, कोई इधर उधर की बुक मत, एक एडवांस बुक, स्टैंडर्ड बुक एक पढ़िए, उठाइए, मैं बताऊंगा आपको, और उसको उठाकर पी जाइए, रिजल्ट नहीं होगा, आसानी से होगा, एकदम हंड्रेड परसेंट रिजल्ट होगा। और बात रही कि पीटी का रिजल्ट पंद्रह नवंबर को, अगर इसकी कट ऑफ की बात करें तो ऑनेस्टली ऐसा फील होता है कि अस्सी है, एट जीरो अगर है तो आपका सिलेक्शन श्योर है, श्योर। सेवेंटी फाइव और अस्सी के बीच में थोड़ा सा हल्का सा कंफ्यूजन लगता है, लेकिन यहां भी बॉर्डर पर ही कहूंगा, अगर अस्सी है तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, एकदम मान के चलिए। अगर है तो आप तैयारी मेंस का कर लीजिए। लेकिन अब यहां भी एक बार रोकने की कोशिश करूं, बाकी सब अपने अपने कैटेगरी को ऐड कर लें, यहां भी कोशिश करूंगा मेंस में आप उसी संस्था में जाके एडमिशन लीजिए जहां डायरेक्ट फेस टू फेस नजर मिला के कहिए, डेली आंसर राइटिंग चेक करोगे, डेली दोगे क्वेश्चन और डेली हमें फीडबैक दोगे, डेली यहां पे क्वेश्चन बताओगे कैसे लिखा जाता है, तो एडमिशन लीजिए। उससे बेहतर, बेहतर है कि आप खुद घर में बैठ के पढ़ लीजिए, आपका हो जाएगा सिलेक्शन। सही बता रहा हूं, कर भी है, लेकिन रियलिटी यही है, जितना घसिएगा उतना ही होने की संभावना बनेगा, नहीं घसिएगा तो पढ़ने से तो मेंस नहीं होने वाला, मेंस लिखने से होगा। सोचना आपको है जी, मेरा तो ऐसे भी वक्त जा चुका है, आपका वक्त आपके आंखों के सामने गुजर रहा है, ना कभी एहसास हो जाए, ना कभी एहसास हो जाए कि हम थोड़ा और अगर मेहनत करते तो कहीं और चले गए होते। थोड़ा सा समय आ गया है, थोड़ा कॉन्सेप्ट के साथ पढ़िए, पढ़ाई के साथ प्रेम कीजिए, इश्क कीजिए, मन से पढ़िए, तन से पढ़िए और जीवन को समर्पण करके पढ़िए। रिजल्ट हो रहा है, इस बार भी लोगों का रिजल्ट होगा आपके आंखों के सामने। आपको जो बुरा भला जिसको बदनाम करना आप कर लीजिए, लेकिन सिलेक्शन लेने वाला सिलेक्शन लेके जाएगा। अब भी समय बचा हुआ है, बाकी आपकी इच्छा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट Video के साथ में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। जय हिंद।